इन तस्वीरों को देखिए। इन तस्वीरों में आपको तुर्की के राष्ट्रपति एर्दोआन दिख रहे हैं। एर्दोआन जी ट्वेंटी के सभी नेताओं के साथ राजघाट पर गांधी समाधि पर पहुंचे थे, लेकिन किसी को नहीं पता था यहां क्या होने वाला है। एर्दोआन की गाड़ी राजघाट पर पहुंची। एर्दोआन अपनी सिक्योरिटी के साथ गांधी समाधि की तरफ बढ़ने लगे। पीएम मोदी पहले से ही एर्दोआन का इंतजार कर रहे थे, लेकिन अचानक कुछ ऐसा हुआ जिसने सबको हैरान कर दिया। आप जानते ही हैं कि जी ट्वेंटी के चलते दिल्ली में जबरदस्त सिक्योरिटी थी। भारतीय सुरक्षा एजेंसियों की नजर से कोई नहीं बच सकता था। ऐसे में भारतीय सुरक्षा एजेंसियों के अधिकारियों को एर्दोआन की सिक्योरिटी में लगे एक ऑफिसर के हाथ में नीला बैग दिखा। तुर्की के ये सिक्योरिटी ऑफिसर्स एर्दोआन के पीछे ये बैग लेकर चल रहे थे, लेकिन भारतीय सुरक्षा एजेंसियों के अधिकारियों ने एर्दोआन के सिक्योरिटी ऑफिसर को रोक दिया। अचानक वहां पर गहमा-गहमी की स्थिति बन गई। भारतीय सिक्योरिटी अधिकारियों ने बैग की तलाशी ली। इस दौरान एर्दोआन लगातार आगे बढ़ते जा रहे थे। एर्दोआन को अंदाजा नहीं था कि पीछे क्या चल रहा है, लेकिन अचानक एर्दोआन के साथ चल रही एक महिला ट्रांसलेटर ने पीछे मुड़कर देखा। इस महिला ट्रांसलेटर ने भारतीय अधिकारियों को बोला कि इस बैग में कुछ जरूरी सामान है, ये बैग राष्ट्रपति एर्दोआन के साथ होना चाहिए। महिला ट्रांसलेटर की बात सुनकर भारतीय अधिकारियों ने ये नीला बैग उसे सौंप दिया, लेकिन एर्दोआन की बाकी सिक्योरिटी को पीछे ही रोक दिया गया। लेकिन इसके बाद तो और भी दिलचस्प किस्सा हो गया। बैग लेने के चक्कर में महिला ट्रांसलेटर पीछे रह गई और एर्दोआन काफी आगे तक निकल गए। इसके बाद ये महिला ट्रांसलेटर भागते हुए एर्दोआन के पास पहुंची, लेकिन अब भारतीय सुरक्षा अधिकारियों ने इस महिला ट्रांसलेटर को भी रोक दिया। इस ट्रांसलेटर को बताया गया कि उसे दूसरे रास्ते से जाना है, जिस रास्ते पर वो जा रही है वहां से सिर्फ एर्दोआन ही जा सकते हैं। ये महिला ट्रांसलेटर भारतीय सुरक्षा अधिकारियों को बताती रही कि उसे राष्ट्रपति एर्दोआन के साथ ही रहना है, लेकिन भारतीय अधिकारियों ने इस महिला ट्रांसलेटर को रोक दिया। लेकिन इस बार इस पूरी गहमा-गहमी पर एर्दोआन की नजर पड़ी। एर्दोआन ने पीछे मुड़कर देखा तो वो महिला ट्रांसलेटर कुछ बोलने की कोशिश कर रही थी। इस दौरान पीएम मोदी भी स्टेज पर एर्दोआन का इंतजार कर रहे थे। बाद में इस महिला ट्रांसलेटर ने बैग से कुछ सामान निकालकर एर्दोआन को दिया। उसके बाद महिला ट्रांसलेटर को वहां से वापस भेज दिया गया। बहरहाल इसके बाद एर्दोआन स्टेज पर पहुंचे और पीएम मोदी ने उनका स्वागत किया। लेकिन आप देख सकते हैं कि भारतीय सुरक्षा एजेंसियां कितनी चौकन्नी थीं। भारतीय सुरक्षा एजेंसियां किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहती थी।